नवंबर का मंथ स्टार्ट हो गया है, क्यों ना अपन इस मंथ के लिए कुछ ऐसे कॉइन ले ले जो अपन को क्विक प्रॉफिट देके जाए। ज़्यादा लालच नहीं करेंगे, 25 से लेकर 50% का ही मिनिमम टारगेट रखेंगे। मैक्स चले गए तो बहुत अच्छी बात है, अपन को प्रॉफिट से कोई एलर्जी थोड़ी है, लेकिन कम टारगेट रखेंगे ताकि फटफट अपन को प्रॉफिट मिल जाए। और यहाँ पे अगर Bitcoin जो पिछले मंथ अक्टूबर के एंड में 5-7% पंप हुआ था, अगर उतना भी हो जाता है तो अपना काम हो जाएगा। और वैसे नवंबर बुलिश ही रहता है, देखते इस बार क्या होता है, लेकिन मिनिमम टारगेट लेके चलेंगे। तो वो कौन से कॉइन है जिन पे वन बाय वन करके बात कर लेते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी चीज़ बताना चाहता हूँ। मैं आपको जो तीन कॉइन बताऊंगा उनमें से दो कॉइन तो डिमांड जोन पे हैं। मैंने आपको सप्लाई डिमांड जोन की जो स्ट्रेटेजी बताया था उसको अगर आपने देखा होगा तो आपको इतना तो पता होगा कि अगर डिमांड जोन पे कोई कॉइन होता है तो उसमें क्विक ब्रेकआउट देखने मिलते हैं, कभी-कभी तो क्विक रिएक्शन देखने मिलता है और कई बार कंसोलिडेट करने लग जाता है, वो अलग बात है। ये जो दो कॉइन बताऊंगा वो भी कंसोलिडेट करने लग रहे हैं, लेकिन जब पंप होंगे तो उनको क्विक प्रॉफिट देके जाएंगे। तो फटाफट से बात करते हैं। तो सबसे पहला कॉइन है वो है सैंडबॉक्स। सैंडबॉक्स बहुत ही काम का कॉइन है। एक बार चार्ट में आपको बता देता हूँ कि कहाँ पे क्या लेना है, कितनी प्राइसेस पे चल रहा है। तो यहाँ पे मैंने सैंडबॉक्स का चार्ट ओपन कर लिया है, 83 सेंट के अराउंड इसकी प्राइसेस चल रही है। तो और यहाँ पे आप चार्ट में देखिए ये डिमांड जोन पे है। आपको क्या करना है, 83 सेंट से लेकर 50 सेंट की रेंज में अगर आपको ये मिलता है अभी भी उठा लो, और इस रेंज में अगर ये नीचे स्लिप हो जाता है तो आप इसको ग्रेप करना, क्विक आपको प्रॉफिट देगा सवा एक डॉलर डेढ़ डॉलर के अराउंड। सवा एक डॉलर के अराउंड जाएगा तो अपन को 40 से 50% का प्रॉफिट हो जाएगा, डेढ़ डॉलर जाएगा तो ज़्यादा होएगा। लेकिन ये मिनिमम टारगेट बता रहा हूँ मैं आपको। पंप हो गया ज़्यादा तो अपने लिए अच्छी बात होगी, लेकिन नवंबर के लिए टारगेट देख लो आप, सवा एक डॉलर के अराउंड आपको अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। क्यों? क्योंकि डिमांड जोन पे है, ठीक है। अब दूसरे कॉइन की बात कर लेते हैं, वो है थेटा। अब एक बार थेटा के चार्ट में भी चलते हैं, उसमें क्या सीन है वो देख लेते हैं। थेटा के भी आप चार्ट में देख सकते हैं, ये भी डिमांड जोन में चल रहा है और इसकी करंट प्राइस चल रही है एक पॉइंट इक्कीस डॉलर के अराउंड। तो आपको क्या करना है, एक पॉइंट इक्कीस डॉलर यहाँ करंट में और एक डॉलर के अराउंड वो देखने मिल जाए तो वहां पे भी इसको ग्रेप कर सकते हो डीसीए करके। यहाँ पे उठाओ इसको और मिनिमम टारगेट में आपको बताऊं तो ये आपको दो डॉलर के अराउंड देखने को मिल सकता है। तो अपन टारगेट कितना लेके चल रहे थे, 25 से लेकर 50%। तो यहाँ पे आप देखिए एक पॉइंट पिचासी डॉलर के अराउंड चला गया तो 50% का ये प्रॉफिट दे देगा, इतना जा सकता है, क्विक ब्रेकआउट ले सकता है। ये दो कॉइन आपको पता लग गए, एक तो थेटा और एक है सैंडबॉक्स। ये डिमांड जोन पे है दोनों। थोड़ा बहुत अगर स्लिप हो जाए तो ग्रेप कर लेना डीसी करके और, लेकिन करंट में इनको लेके रखो। अब तीसरे कॉइन की बात कर लेते हैं, वो Doge Coin है। Doge Coin में लोहा गर्म है, वॉल्यूम ज़्यादा है, एलन मस्क के भी ट्वीट आने लग गए हैं, तो इसको छोड़ना नहीं है। नवंबर में भी अपन को ये 30 से लेकर 50% का आराम से प्रॉफिट देके जा सकता है। और कुछ लोग हैं जो बोलते रहते हैं कि मैं मीम कॉइन से नफरत करता हूँ, मीम कॉइन पसंद नहीं है, तो भाई उनको इतना सा पता नहीं है जब मीम कॉइन गिर रहे थे स्पेशली शिबा इनू। तब मैं आपको अवेयर करता जा रहा था कि भाई इससे दूर रहो, इसको सेल कर दो, लेकिन आप लोग तो उनकी बातें मान रहे थे ना, वो आपको ऊपर बाइक करवाए जा रहे थे, आप करे जा रहे थे। मैं उसके तो मैं कुछ कर नहीं सकता था ना, लेकिन मेरा काम है आपको बढ़िया से बढ़िया वैल्यू देना, तो मैं इसलिए बताता रहता हूँ। उनको ये चीज़ नहीं समझ में आती कि वो क्या कर गए। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको इतना तो पता होगा कि मैं Doge Coin के अगेंस्ट नहीं हूँ। मैं आपको पहले भी बोलता था कि एलन मस्क इसको सपोर्ट करते हैं, इसको छोड़ो मत। थोड़ा थोड़ा अगर डीसीए करके लो अलग बात है, लेकिन ग्रेप करके रखो। अभी आराम से धीरे धीरे ये यहाँ मोमेंटम लेता लेता एक डॉलर भी जा सकता है। मैं Doge Coin के अगेंस्ट नहीं हूँ। इवन मैं तो शिबा इनू को भी अब आपको दो चार बार तो बताया था, डिप में भी बताया था, लेकिन ये जरूर बोला था कि ये रिस्की है। Doge Coin के लिए मैं इतना वो नहीं करता हूँ। Doge Coin पे तो बहुत अच्छा सपोर्ट है एलन मस्क का। तो कहने तो लोगों को, लोगों को कहने से कुछ होता नहीं है। आपको क्या करना है, Doge Coin को अभी करंट प्राइस पे लेके रखना है, और अगर थोड़ा बहुत और स्लिप होता है, लोग अगर प्रॉफिट बुक करते हैं करंट प्राइस में, तो आपको और उठा लेना। वैसे तो अपन प्रॉफिट ले रखे हैं, अपन ने छह सेंट साढ़े छह सेंट के अराउंड लिया था और प्रॉफिट भी बुक कर लिया था अच्छे से। लेकिन अब क्या करना है, नवंबर के लिए अपन को 30 से लेकर 50% का टारगेट लेके चलना। ज़्यादा चला जाए तो बहुत अच्छी बात रहेगी। करंट प्राइस में उठा लो, थोड़ा बहुत स्लिप हो जाए तो और ले लेना। फिर क्या करना है अपन को, मिनिमम टारगेट्स क्या है, जो मैंने आपको Doge Coin का वो वीडियो बनाया था उसमें बताया था 20 से 22 सेंट, और आगे की बातें और कर लेंगे बाद में जब वहां तक चला जाएगा। तो आई होप मैं आपको जो भी चीज़ें बताया हूँ सबको समझ में आ गई होगी। अगर इस वीडियो में आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी आप इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे।